हेलो गाइज, जय हिंद। आज Newton's law of motion में हम लोग पढ़ने वाले हैं string mass pulley with movable pulley. पिछले क्लास में जो डिस्कशन करे थे वो डिस्कशन था पुली एक फिक्स्ड जगह पर रोटेट कर रहा था, मासेस ऊपर नीचे कर रहे थे। आज का डिस्कशन होगा जो पुली होंगे उसमें से कुछ एक पुली फिक्स्ड होंगे और कुछ एक पुली जो होगा वो मूवेबल होगा। मूवेबल, मूवेबल पुली के साथ मास का मूवमेंट स्ट्रिंग के साथ। वीडियो पूरा देखेंगे, कंसेप्ट लेंगे, कोई थियरी नहीं है, न्यूमेरिकल कंसेप्ट। अगर ढंग से वीडियो देख ले तो यकीन मानिए पुली स्ट्रिंग सिस्टम के एक भी क्वेश्चंस नहीं फंसने जा रहे हैं, चाहे वो NEET हो, मेंस हो या Advance हो। ओके, बिना समय गंवाए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। और सारे वीडियो प्लेलिस्ट से देखेंगे, सीक्वेंस वाइज हर एक चैप्टर का प्लेलिस्ट बना हुआ है, चैनल के प्लेलिस्ट में जाएंगे और सीक्वेंस वाइज वीडियो दे-, वीडियो देखेंगे, ज़्यादा बेनिफिटेड रहेंगे। ओके, अब पहले मूवेबल, मूवेबल पुली का कैसा सिस्टम बनता है पहले ज़रा देखेंगे। इसमें कुछ एक्स्ट्रा कंसेप्ट कुछ नहीं है, कोई थियरी नहीं है। जरा इस सिस्टम को देखेंगे। यहाँ पर दो अलग-अलग पुली है। एक पुली इस सेलिन से अटैच्ड है जो कि फिक्स्ड है, ये केवल अपने जगह पर ऊपर मतलब रोटेट कर सकता है क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। बट ये जो पुली है, ये पुली कहीं से किसी भी रिजिड सपोर्ट से सपोर्टेड नहीं है। जैसे जैसे ये पुली अप एंड डाउन करेगा वैसे वैसे ये ब्लॉक भी अप एंड डाउन करेंगे। मीन्स ऐसे ऑब्जेक्ट्स में एक पुली फिक्स्ड है, ये पुली नंबर वन, ये पुली नंबर टू, ये मास ए मास बी। मान लीजिए ये कुछ थ्री के जी का है, ये कुछ फोर के जी का है, ऐसे करके। अब ऐसे में कौन किधर जाएगा, कौन ऊपर जाएंगे, कौन नीचे आएंगे, किसका एक्सेलरेशन क्या होगा, यही डिस्कशन करना है अपने को। इसमें एक चीज़ गौर करेंगे, जब भी इस टाइप के मूवेबल पुली जब सिस्टम आते हैं उस केस में दोनों ब्लॉक का एक्सेलरेशन सेम नहीं होता है। जैसे इस टाइप क्वेश्चंस में हम लोग डिस्कस करते थे, एक ब्लॉक अप एंड डाउन या फिर इस टाइप का मूवमेंट इस टाइप में, जहाँ पे हम लोग सिस्टम को अप एंड डाउन करते थे तो एक का acceleration up down same acceleration हुआ करते थे। बट ये हाइब्रिड पुली सिस्टम में एक्सेलरेशन डिफरेंट हो जाएंगे, एक्सेलरेशन डिफरेंट होंगे। कैसे एक्सेलरेशन बदलेंगे जरा देखेंगे।
ये टेंशन मान लीजिए यहाँ पर टी है, ये टेंशन यहाँ तक इस पूरे थ्रू आउट द रस्सी टेंशन सेम होंगे, क्योंकि यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक ही रस्सी लगे हुए हैं। इस एंड को देखेंगे तो यहाँ टेंशन टी, चूँकि मास यहाँ पुली जो है मासलेस है, अगर पुली मासलेस है तो इस एंड और इस एंड का कोई एक्सेलरेशन में डिफरेंस नहीं होगा, मतलब जो इस एंड में टोटल फोर्स लगेंगे यही। अगर थोड़ी देर के लिए मान लो कि इस एंड का टेंशन अगर टी डैश है, इस एंड पर टेंशन अगर टी डैश है, पुली के लिए नीचे, ब्लॉक ए के लिए ऊपर, तो ज़रा पुली के लिए देखेंगे for pulley P two, P two जैसे मान लीजिए कोई ब्लॉक ऊपर जा रहा होगा नीचे आ रहा होगा, मान लीजिए कि ये ऊपर जा रहे होंगे और ये सिस्टम अगर नीचे आ रहा होगा, तो अगर ये ब्लॉक नीचे आ रहा है मीन्स टी डैश का फोर्स ज़्यादा है, T dash minus T plus T, two T क्या करेगा, मास ऑफ पुली को देगा समथिंग कुछ एक्सेलरेशन, नहीं पता कितना एक्सेलरेशन है, बट मास ऑफ पुली है ही नहीं, पुली में कोई मास नहीं है, लॉ ऑफ मोशन का एजम्पशन है। इस केस में अपने को क्या मिल जाएगा, टी डैश टू टी के बराबर मिलेंगे। मीन्स याद रखेंगे कि जब भी हम इस टाइप के पुली को डिस्कस करें, मूवेबल पुली, उसमें एक एंड पर टेंशन टी टी होंगे तो दो रस्सी इधर से कनेक्टेड है, जस्ट अगले एंड का टेंशन नया वेरिएबल नहीं लेंगे, डबल टेंशन आ जाएगा, टेंशन टू टाइम्स होंगे, टेंशन इसके टू टाइम्स होंगे। चलिए टेंशन तो डबल कर दिए। एक चीज़ और, जहाँ पर टेंशन डबल होगा वहाँ का एक्सेलरेशन आधा हो जाएगा। जैसे मान लो कि इस सिस्टम का एक्सेलरेशन अगर हम ए माने हैं तो इस सिस्टम का एक्सेलरेशन, चूंकि इसको अगर हम डाउन कर रहे हैं तो ये अप जाएगा, ऑब्वियस सी बात है थ्री के जी ब्लॉक है, लग रहा होगा कि ये अप जाएगा और ये डाउन जाएंगे, फोर के जी ब्लॉक है, लेकिन ये हाइब्रिड सिस्टम है, अभी इस पर कुछ कह नहीं सकते हैं कौन अप जाएगा कौन डाउन जाएगा, हम इसको ही डाउन दिखा रहे हैं, या चलो मास कम दिख रहा है तो हम पहले इसको अप कर दिए। अगर ये अप हो गए तो अगला सिस्टम जो है वो डाउन आएगा, लेकिन कितना के एक्सेलरेशन से, अगर इसको ए के एक्सेलरेशन से अप करे हो तो ये ए बाई टू के एक्सेलरेशन से डाउन जाएगा। कैसे, जरा समझेंगे। यहाँ के इंड के टेंशन टी, यहाँ इंड के टेंशन टू टी, टेंशन जहाँ पे डबल वहाँ पे एक्सेलरेशन आधा का रेशियो आता है, वो भी क्यों आता है जरा गौर से समझेंगे कैसे हो रहा है। <clears throat> पुली पी टू का जो मूवमेंट होगा वही मूवमेंट ब्लॉक ए का होगा, जो मूवमेंट पुली पी टू का होगा वही मूवमेंट ब्लॉक ए का होगा, इतना तो क्लियर है। अब गौर से देखेंगे, इस रस्सी का, इस रस्सी का एक इंड इस रिजिड सपोर्ट से फिक्स है। अगर एक इंड को हम रिजिड सपोर्ट से फिक्स कर दिए हुए हैं और हम अगर इस पुली को एक सेंटीमीटर नीचे खसकाते हैं, अगर ये पुली एक सेंटीमीटर नीचे खसक के यहाँ आता है तो एक सेंटीमीटर रस्सी इधर से और इधर से दोनों इंड से, थोड़ी देर के लिए हम इसको डिसमिस करते हैं ऐसे, ये पुली अगर एक सेंटीमीटर हम नीचे खसका लिए तो पुली के नीचे खसकने के कारण रस्सी इधर से और इधर से दोनों साइड से रस्सी इसको चाहिए, तभी ना आराम से खसक के नीचे आएंगे। इस रीजन का जो रस्सी हो तो कॉमन यहाँ पर रहेगा, लेकिन इस एंड पे और इस एंड पे इसको जितना नीचे खसकाएंगे उसका डबल रस्सी इसको चाहिए। एक एंड फिक्स किए हुए हैं तो डबल एंड यहाँ से लेके जाएगा। अगर इसको एक सेंटीमीटर नीचे खसकाए हो तो ये दो सेंटीमीटर ऊपर उठ जाएगा। इसको एक मीटर पर सेकेंड से खींचते हो तो ये दो मीटर पर सेकेंड से ऊपर उठेगा। इसको एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से नीचे खींचते हो तो ये दो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से ऊपर उठेगा। तो अगर हम इसको इतना दिमाग न लगा के शॉर्ट में बस न्यूमेरिकल्स लगाने के लिए बता दूं कि जहाँ पर टेंशन, चूँकि यहाँ का टेंशन टी और टी मिलकर के टू टी का टेंशन यहाँ थमा दिया, तो जहाँ का टेंशन डबल किए हो वहाँ एक्सेलरेशन आधा करोगे। तो आधा करने का सेंस यहाँ अगर ए माने हो तो जस्ट इसका आधा ए बाई टू कर दो, नहीं तो हम अगर यहाँ का ए मानते हैं तो जस्ट इसका दोगुना यहाँ पर टू ए होगा। आप जो एजम्पशंस करके बनाना चाहो क्वेश्चन सही बनेंगे, कहीं से कोई इशू नहीं आएगा। क्लियर? ऐसे सिस्टम में बस दो ही चीज़ याद रखेंगे, जब टेंशन पुली पर चलेंगे तो टेंशन ऊपर के और नीचे के टेंशन इक्वल कर देंगे। यहाँ टी और टी दो रस्सी मिलकर टू टी, नीचे अकेला टू टी। दूसरा चीज़, जहाँ टेंशन डबल एक्सेलरेशन आधा, और आधा कैसे मानने हैं, ए करके ए बाई टू मानने हैं कि दूसरे को ए करके अगले को टू ए करना है, वो अपने इजी के हिसाब से, अपने इजी के हिसाब से कर लेंगे। तो हम चूंकि ए और ए बाई टू करेंगे तो फ्रैक्शन में कैलकुलेशन आ जाएगा, इसको ए और इसको टू ए कर दिए। चूँकि यहाँ टेंशन डबल है तो इसके करस्पॉन्डिंग यहाँ का टेंशन आधा है, एक्सेलरेशन डबल होगा। बस इसको चाहे तो हिंदी में इतना याद रखेंगे कि जहाँ का टेंशन डबल एक्सेलरेशन आधा, टेंशन तीन गुना एक्सेलरेशन तिहाई, टेंशन चार गुना एक्सेलरेशन चौथाई। बस जिसके रेस्पेक्ट में जितना गुना टेंशन होता है उसके रेस्पेक्ट में उसका एक्सेलरेशन उतना ही गुना कम हो जाएगा। क्लियर? अब इतना एजम्पशंस कर लिए तो ये फोर के जी का फोर जी, थ्री के जी का थ्री जी, यहाँ पर पूरे इंड पर टेंशन टी, टी का यहाँ पर टू टी, यहाँ का एक्सेलरेशन अगर ए किए, चूंकि टू टी में ए दिए तो यहाँ पर टी पर टू ए देना पड़ेगा, चूंकि two T into A two T A, T into two A, फिर से टू टी ए मिल गया। अब इसके मूवमेंट के हिसाब से इक्वेशन जैसे लिखते हैं वैसे लिखिए। इस ब्लॉक का नाम ए, इस ब्लॉक का नाम B. For block A, block A को आप कहाँ कर रहे हो, नीचे। ब्लॉक ए नीचे कर रहे हो मतलब फोर जी ज़्यादा, टू टी करस्पॉन्डिंग कम। तो यहाँ क्या करेंगे, four G minus two T क्या करेगा, फोर के जी को ए का एक्सेलरेशन देगा।
फॉर बी, बी के लिए क्या करोगे, बी को कहाँ ले जा रहे हो, ऊपर। ऊपर मतलब डायरेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन कितना फोर्स है, टी। एक्सेलरेशन के उल्टा कितना फोर्स है, थ्री जी। घटा दो, क्या बचेगा, थ्री के जी को टू ए का एक्सेलरेशन देगा, थ्री के जी को टू ए का एक्सेलरेशन देगा। चलिए अब यहाँ देख लीजिए, यहाँ माइनस टू टी है, यहाँ टी है, अब डायरेक्टली नहीं कटेगा, इसमें क्या करो, टू टाइम मल्टीप्लाई कर दो। जैसे ही टू टाइम मल्टीप्लाई करेंगे ये कैंसिल, यहाँ पर कितना बचा, four G minus six G equals four A plus three two जा सिक्स टू जा twelve A. Four G minus six G minus two G is equals to sixteen A. ठीक है, ए का वैल्यू क्या निकल गया, minus two G by sixteen minus G by eight. देख लीजिए एक्सेलरेशन नेगेटिव आ गया, minus G by eight means four K G वाला ब्लॉक नीचे ना आकर के कहाँ जाएंगे, ऊपर, और थ्री के जी ऊपर न जा करके आएगा नीचे। कुछ अजीब लग रहा है कि कैसे थ्री के जी का ब्लॉक फोर के जी को उठा ले रहा है। हाँ, ये सिस्टम सिंगल सिंपल नहीं, हाइब्रिड सिस्टम है। जैसे इसी टाइप कंसेप्ट किरान वगैरह में यूज करते हैं, जहाँ पे कम एफर्ट लगा करके ज़्यादा मासेस लिफ्ट कर लेते हैं, उसमें यही सब हाइब्रिड सिस्टम बनता है। इसको सिंपल भाषा में बोलते हैं सरल मशीन, सिंपल मशीन। तो यहाँ पे अब हम वापस से जब निगेटिव एक्सेलरेशन आ जाए तो मिटा करके नहीं चलेंगे लिखने दोबारा से कैलकुलेशन, सीधा बोलेंगे block A goes up with acceleration G by eight. इसलिए यहाँ पर इसका पूरा कैलकुलेशन क्या निकलेगा, ब्लॉक ए मेरे एजम्पशंस के हिसाब से क्या थे, डाउन, बट आ गया निगेटिव, तो क्या बोल देंगे, goes up with acceleration what, G by eight. और ये अप किए थे एजम्पशंस, मतलब डाउन आएगा। Block B goes down with acceleration two A, double acceleration मतलब two G by eight. This is your final answer. अब अगर इस किसी एक रस्सी का टेंशन मांग रहा हो, एक्सेलरेशन का वैल्यू रिटर्न कर दीजिए इक्वेशन नंबर वन या टू में, किसी एक इक्वेशन में आप रिटर्न कर दो वैल्यू एक्सेलरेशन का और टेंशन निकाल के फट से दे दो। तो ये तो फर्स्ट क्वेश्चन चूंकि समझाने में इतना लेट लग गया है कि कैसे हम टेंशन डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और कैसे एक्सेलरेशन डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। ऐसे सिस्टम में एक्सेलरेशन सेम नहीं होते हैं, एक्सेलरेशन बदलेंगे। कैसे बदलेंगे, जहाँ टेंशन दो गुना एक्सेलरेशन आधा, बस यही लिख लो। कहीं मन करे तो हिंदी में लिख लो, जहाँ का टेंशन डबल वहाँ एक्सेलरेशन आधा। हिंदी लिखने में शर्म नहीं आनी चाहिए, मातृभाषा है, हमें बस समझना है, हिंदी इंग्लिश कोई मैटर नहीं करता। ऐसे लिख लो, जहाँ टेंशन डबल वहाँ एक्सेलरेशन आधा, जहाँ टेंशन तीन गुना वहाँ एक्सेलरेशन तिहाई। एक क्वेश्चन नोट करेंगे, अगला क्वेश्चन करते हैं फटाफट। अब देखेंगे थोड़ा सा क्वेश्चन का वैरायटी हम बदलते हैं। आज सारे क्वेश्चन ऐसे ही कराते हैं हाइब्रिड सिस्टम का, सिंपल सिस्टम के क्वेश्चन तो आप कर चुके हो, रेगुलर बने रहेंगे चैनल पे। और हाँ, नेक्स्ट वीडियोज में अगला जो आपका वीडियो आएगा वो आएगा motion on inclined plane. Inclined plane पे मोशन आएंगे, फिर लामीज थ्योरम आएंगे। रेगुलर बने रहेंगे, बहुत फायदे में रहेंगे। जरा इस टाइप का सिस्टम देखेंगे। एक ये यहाँ पर एक ब्लॉक, ऐसे एक पुली, यहाँ इसको हम फिक्स कर दिए रिजिड सपोर्ट से। दूसरे तरफ वापस से एक ऐसा फिक्स पुली और इस इंड से लेकर के एक मास हम ऐसे लटका दिए। गौर से देखेंगे, यहाँ पर ये इंड फिक्स हो गया, ये इंड मूव करने वाला है नहीं। अब जैसे जैसे हम इसको खींचेंगे ये नीचे आएगा। कुछ ऐसे ही मास मानो, ये रिजिड सपोर्ट ऐसा आराम से टेबल पर रखा हुआ है, टेबल के एंड से एक पुली ऐसे है, इस पुली से ये ब्लॉक कनेक्टेड है, दूसरा पुली टेबल के कॉर्नर से कनेक्टेड है, इस पर रस्सी के माध्यम से ऐसे ये लटक गया। कुछ भी दिखा दो, ये ब्लॉक मान लो पाँच के जी का, ये ब्लॉक मान लो दो के जी का। अब तो ये कम से कम सिंपल है कि ये पाँच के जी लटका हुआ है तो इसको खींच के आगे ले ही जाएगा। कितना के एक्सेलरेशन से, फटाफट से कर दो। इसमें यहाँ टेंशन टी, तो यहाँ पर टेंशन रहेगा टी और टी, पूरे थ्रू आउट द रस्सी टेंशन सेम रहेंगे। तो यहाँ का टेंशन कितना मिलेगा, टू टी, कुछ नहीं। यहाँ फाइव जी डिस्कशन करके दिए थे प्रीवियस क्लास में कि जहाँ पर हॉरिजॉन्टल मूवमेंट होता है, हॉरिजॉन्टल मूवमेंट में एम जी का कोई रोल नहीं होता है। एम जी का रोल कहाँ होता है, वर्टिकल और इंक्लाइन मूवमेंट में। मीन्स इसमें एम जी का टू जी नहीं लगाएंगे और ज़बरदस्ती two T minus two G नहीं करने लगेंगे। अधिकांश बच्चे गलती करते हैं, बार बार हम कर रहे हैं, हॉरिजॉन्टल मूवमेंट में सेल्फ वेट का कोई रोल नहीं होता है। चलिए इस ब्लॉक का नाम ए मान लीजिए, ब्लॉक का नाम बी मान लीजिए। टेंशन डिस्ट्रीब्यूट है, लिखिए फॉर ए। ए के लिए क्या लिखा आएगा, फॉरवर्ड फोर्स। अगर हाँ एक्सेलरेशन डिस्ट्रीब्यूट करोगे आप, इसको अगर हम नीचे लेकर के आते हैं तो ये राइट साइड खसकेगा। अब तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है, गौर से देखो, इस टेंशन के करस्पॉन्डिंग यहाँ का टेंशन डबल है, तो यहाँ अगर एक्सेलरेशन ए मानते हो तो यहाँ ए बाई टू मानना पड़ेगा, यहाँ का एक्सेलरेशन ए मानते हो तो यहाँ का एक्सेलरेशन ए बाई टू मानना पड़ेगा, या फिर यहाँ का एक्सेलरेशन ए मान लेते हो तो यहाँ का एक्सेलरेशन टू ए मानना पड़ेगा। कंफ्यूज नहीं करेंगे। जहाँ टेंशन दो गुना एक्सेलरेशन आधा।
ए के लिए करेंगे। आगे फोर्स कितना जा रहा है, टू टी, पीछे से कुछ इसको रेसिस्ट कर रहा है क्या, नहीं कर रहा है। बहुत बच्चे करते हैं क्या, टू, टू टी और माइनस कर देते हैं टू, टू जी। बाबू टू टी इधर फॉरवर्ड है और इसका self weight two G downward है और मोशन हो रहा फॉरवर्ड, तो फॉरवर्ड मोशन में डाउनवर्ड फोर्स का क्या लेना। ऐसे भी हर एक जगह हॉरिजॉन्टल सरफेस पे सेल्फ वेट सरफेस से मिलने वाले नॉर्मल रिएक्शन से बैलेंस्ड होते हैं और बैलेंस्ड फोर्स का मोशन में कोई लेना देना नहीं। टू टी एक ही फोर्स इसको लग रहे हैं और ये फोर्स क्या करेगा, सिंगल फोर्स टू के जी को ए बाई टू का एक्सेलरेशन दे रहा है, मीन्स कैंसिल कर दो, टू टी का वैल्यू ए निकल गया, टी का वैल्यू ए बाई टू, जरूरी पड़ेगा तो हम आगे यूज कर लेंगे। फॉर बी लिख दो, बी के लिए क्या लिखा आएगा, डाउनवर्ड मोशन करवा रहे हो मतलब डायरेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन में five G force minus opposite में टी का फोर्स इक्वल्स फाइव के जी को ए का एक्सेलरेशन, फाइव इंटू जी का वैल्यू टेन डाल दो, फिफ्टी माइनस टी के जगह पर ए बाई टू डाल दो इक्वल्स फाइव ए, इस साइड कर दीजिए, five A plus A by two equals fifty, five two या ten plus one, eleven A by two equals fifty, A equals hundred by eleven metre per second square. A, अब ए मीन्स अब हो सकता है क्वेश्चंस कभी मांग ले कि ब्लॉक ए का एक्सेलरेशन बताओ, तो यही आंसर मत डाल देना। ब्लॉक ए का एक्सेलरेशन कितना मान रखे हो, A by two, block B का एक्सेलरेशन ए, इसलिए अगर कोई कहे acceleration of block A, A का एक्सेलरेशन कितना है, A by two, A by two, आप ए का वैल्यू निकाले हो हंड्रेड बाई इलेवन, तो ये कितना हो जाएगा, hundred by eleven by two, मतलब fifty by eleven metre per second square. और एक्सेलरेशन ऑफ बी कोई पूछ दे तो बी का एक्सेलरेशन ए के बराबर ही था, ए का वैल्यू है hundred by eleven metre per second square. This is your right answer. Okay, बस यही होता है हाइब्रिड सिस्टम के क्वेश्चंस। अब दो क्वेश्चंस हम छोड़ दे रहे हैं तुम लोगों के लिए, खुद का प्रैक्टिस करोगे, जो डाउट होता है बताते रहोगे कहाँ से क्या डाउट हुआ, क्वेश्चंस करके कमेंट करोगे, कमेंट करने में कोई कंजूसी नहीं। क्लियर? अगला क्वेश्चन दो लिखेंगे होमवर्क के लिए, फटाफट देखेंगे। एक सिस्टम ये, यहाँ पर Movable Pulley और यहाँ पर एक रिजिड सपोर्ट से बांधा हुआ ये, ये Movable Pulley, यहाँ का ये फिक्स्ड पुली, टेबल पर पड़ा हुआ ये ब्लॉक, आ, ये मासलेस पुली है, ये पुली है दो के जी का, सॉरी ये ब्लॉक है दो के जी का, ये ब्लॉक है एक के जी का। फर्स्ट क्वेश्चन होमवर्क, होमवर्क नहीं यूट्यूब वर्क, ठीक है। नेक्स्ट सेकेंड एक और कर लेंगे <clears throat> खुद से ही करने के लिए। इधर स्पेस कम है, इधर कर लो। एक्चुअली ये क्वेश्चन होगा Advance के लिए, ये Advance का क्वेश्चन बन गया। देखते हैं कितने लोगों ने इस क्वेश्चन को कर पाते हैं। हमें कमेंट आने चाहिए फटाफट, कमेंट में कोई कंजूसी नहीं। ये ब्लॉक मान लो आप टेन के जी का, ये ब्लॉक मान लो टेन के जी का, और ये ब्लॉक मान लो टू के जी का। सिस्टम आपको क्लियरली दिख रहा है। यहाँ पर एक फिक्स्ड पुली है, बाद बाकी ये दोनों पुली मूवेबल है। ये यहाँ से लेके यहाँ तक एक स्ट्रिंग, यहाँ से यहाँ दूसरा स्ट्रिंग और ये तीसरा स्ट्रिंग। कैसे टेंशन डिस्ट्रीब्यूट होता है उतना आपको पता है। चलो टेंशन हम कम से कम डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। यहाँ का टेंशन देखो, ये टी, तो टी के करस्पॉन्डिंग यहाँ भी टी। जब इस रस्सी में टेंशन टी तो यहाँ पर कितना मिलेगा टेंशन टू टी। इस इंड को जब यहाँ से लेके यहाँ का रस्सी सेम है, अगर ये टू टी टेंशन मिला है तो यहाँ से लेके यहाँ तक का टेंशन कितना मिलेगा टू टी। अगर यहाँ टू टी दिए हो तो यहाँ पर कितना मिलेगा फोर टी, फोर टी। बस हम टेंशन डिस्ट्रीब्यूट कर दिए, बाद बाकी अपना एक्सेलरेशन खोजिएगा। हमें इस ब्लॉक का एक्सेलरेशन चाहिए, कौन ऊपर जा रहा है कौन नीचे जा रहा है, आपके लिए क्वेश्चंस। अगर नहीं बनते हैं कमेंट करेंगे, वापस से अगले क्लास में इसका सोल्यूशन हम दिखाएंगे। ओके, नेक्स्ट क्लास पढ़ने वाले हैं motion on inclined plane. Inclined plane पर कैसे कैसे मूवमेंट होता है अप एंड डाउन, ठीक है। और अंत में वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
अगर वीडियो अच्छा लगे, पढ़ाने का स्टाइल अच्छा लगे, तो जा कर के अधिक से अधिक दोस्तों में इन चीज़ों को शेयर करेंगे, चाहे ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे बेनिफिटेड हो पाए। ओके, बाय, जय हिंद।